मैं गुजराती हूँ और हम गुजराती लोगों को अगर bhakri सुबह ब्रेकफास्ट में मिल जाए तो मज़े आ जाते हैं। तो आज मैं आपके साथ ये bhakri की रेसिपी शेयर करूँगी। वैसे तो मॉर्निंग में चाय के साथ हम सिंपल bhakri खाते हैं, लेकिन आज मैं वेज bhakri की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी, जो आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो। तो bhakri बनाने के लिए हमें चाहिए आटा। तो यहाँ पे मैंने रोटी का आटा लिया है, जो बारीक वाला आता है वो, जिससे हम रोटी बनाते हैं वो वाला लेना है। तो वो मैंने लिया है चार कप। और अब दो कप हम दरदरा आटा लेंगे। गेहूँ का ही आटा है लेकिन थोड़ा सा दरदरा है, तो ये दोनों का मिक्स हम लेंगे। तो चार कप बारीक आटा और दो कप दरदरा आटा, इस तरह से हम मेजरमेंट करेंगे। और अब इसके अंदर डालेंगे हम अजवाइन। तो अजवाइन मैंने एक चम्मच जितनी ली है और उसको मसल के डाल दिया है। और अब लेंगे तिल। तो तिल मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच जितने लिए हैं। अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। आपको ज़ीरा पसंद है, उसका टेस्ट अच्छा लगता है तो वो भी आप इसके अंदर कूट के डाल सकते हो। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच हल्दी, दो चम्मच मिर्च। मिर्च आपको ज़्यादा कम करनी है तो आप कर सकते हो अपने हिसाब से। और अब इसके अंदर डालेंगे धनिया जीरा पाउडर। तो धनिया जीरा पाउडर मैंने यहाँ पे दो चम्मच लिया है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे ऑयल। अभी ऑयल का यहाँ पे मेज़रमेंट नहीं है, ऑयल मैं बताती हूँ आपको कितना लेना पड़ेगा। तो मैंने ऑयल डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको अभी मसल मसल के मिक्स करेंगे। तो इस तरह जिस तरह मैं मसल रही हूँ इस तरह आपको मसल के उसको अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पे आटा सूखा सूखा लग रहा है तो थोड़ा सा ऑयल और ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने फिर से थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है और अब उसको फिर से मसल लेंगे। तो अब इसको फिर से अच्छे से मसल के मिक्स करेंगे ताकि हमें पता चले कि और ऑयल ऐड करना है कि नहीं करना है। तो ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पे देखिए आटा थोड़ा सा गीला हो गया है और इस तरह से हम मुट्ठी में उसको बंद करेंगे तो इकट्ठा हो जाएगा, एकदम बिखरेगा नहीं। तो इतना ऑयल चाहिए कि हम उसको मुट्ठी में ले तो बिखरे नहीं, इकट्ठा हो जाए। और अब उसके अंदर ऐड करेंगे बारीक चॉप किया हुआ धनिया, कद्दूकस किया हुआ गाजर। यहाँ पे मैंने दो छोटे-छोटे गाजर लिए हैं। और अब उसके अंदर ऐड करेंगे कद्दूकस की हुई लौकी। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की लौकी ली है। और अब मैंने तीन से चार हरी मिर्च को बारीक चॉप करके इसके अंदर ऐड किया है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे लहसुन की चटनी। तो ये मैंने घर पे बनाई है लहसुन की चटनी। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं इसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच लहसुन की चटनी ली है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे दही। तो ये दही बहुत खट्टा नहीं है, मीडियम खट्टा दही है। तो ख-, दही हमें दो चम्मच लेना है। अभी हम दो चम्मच लेंगे, फिर हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम और ऐड करेंगे। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स करके हम आटा गूंथ लेंगे। यहाँ पे हमें पानी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसके अंदर जो वेजिटेबल्स हमने ऐड किए हैं उसमें ऑलरेडी बहुत ही पानी होता है, तो इससे ही हमारा आटा गूंथ जाएगा। और इसके अंदर हमने दही भी ऐड किया था तो हमें पानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर हमें लगे कि आटा अच्छे से गूंथ नहीं रहा है तो इसके अंदर थोड़ा सा दही ऐड करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच और दही ऐड किया है और उसको अच्छे से मसल के आटा गूंथ लिया है।
ये आटा हमारा थोड़ा हार्ड रहेगा, इतना सॉफ्ट नहीं रहेगा, क्योंकि आटा थोड़ा हार्ड होगा तभी हमारी bhakri थोड़ी कड़क बनेगी और चाय के साथ कड़क bhakri बहुत ही अच्छी लगती है। तो हमें यहाँ पे आटा थोड़ा सा हार्ड ही गूंथना है। तो ये देखिए हमारा आटा एकदम रेडी है। तो उसको ढक के हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे और 10 मिनट हो चुके हैं और ये हमारा आटा अच्छे से रेस्ट होके रेडी है। तो अब इससे हम बनाएंगे bhakri. तो bhakri बनाने से पहले वो नीचे से चिपके नहीं, तो सबसे पहले हम लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल और अब उसको फैला लेंगे और अब ले लेंगे एक लोई और उसको बेल लेंगे। तो यहाँ पे हमें हल्के हाथों से बेलना है और बहुत ही पतला नहीं बेलना है, हम थोड़ा सा उसको मोटा ही रखेंगे। हमने इसमें बहुत सारे वेजिटेबल्स ऐड किए हैं तो ये बहुत ही हेल्दी bhakri बनने वाली है। आप इसको ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर तीनों टाइम इसको खा सकते हो। तो ये देखिए हमारी bhakri बेल के रेडी है और इसकी थिकनेस इतनी ही रखनी है जितनी मैंने आपको दिखाई है। बहुत ही पतला बेलेंगे तो इसमें मज़ा नहीं आएगा, तो थोड़ी सी हम bhakri को थिक रखेंगे। अब इसको सेक लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक लोहे का तवा ले लिया है और उसके ऊपर लगा दिया है थोड़ा सा घी। घी लगाने से bhakri नीचे से चिपकती नहीं है और अच्छे से सिक जाएगी। अब इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे हम एक साइड से पका लेंगे। तो दो से तीन मिनट में एक तरफ से अच्छे से पक जाएगी। तो अब इसको पलट लेना है और दूसरी साइड भी हम दो से तीन मिनट पका लेंगे और अब उसको फिर से पलट लेंगे और उसके साइड्स में हम लगा देंगे घी। घी थोड़ा अच्छे से लगाएंगे क्योंकि घी का टेस्ट bhakri में बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने घी लगा लिया है और अब यहाँ पे मेरे पास है लकड़ी का ये टूल जिससे हम bhakri सेकते हैं, तो उससे मैं bhakri को सेक लूँगी। तो इसको अच्छे से दबाते हुए इसको सेक लेना है और फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे, बहुत ही हाई नहीं करेंगे, नहीं तो जल जाएगी। तो ये देखिए bhakri हमारी एक तरह से सिक चुकी है और अब फिर से हम थोड़ा सा घी लगाएंगे और उसको फिर से सेक लेंगे। तो इस तरह bhakri को हमें अच्छे से दबाते हुए दोनों तरफ से सेक लेना है। तो एक दो मिनट में अच्छे से सिक जाएगी। तो ये देखिए दोनों तरफ से bhakri हमारी सिक चुकी है और एकदम रेडी है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे और अब इसको पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से मैंने कट कर लिया है। तो इस तरह से कट करेंगे तो दिखने में भी बहुत बढ़िया लगेगी और खाने में भी इजी रहेगा। तो इसको इस तरह कट कर लेना है। तो ये देखिए हमारी bhakri कट होके एकदम रेडी है और अब इसको हम सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने उसको प्लेट में सर्व कर लिया है और इसके साथ मैंने सर्व किया है आम का मुरब्बा और दही। आप इसको चाय के साथ भी सर्व कर सकते हो। तो ये देखिए हमारी हेल्दी bhakri बनके एकदम रेडी है। इसको आप ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर में भी सर्व कर सकते हो। तो अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।